जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। Radhe Shyam को लेकर बहुत ज़्यादा बज़ बना हुआ था, लेकिन जो इसके रिव्यूज़ निकल कर सामने आए हैं वो रिव्यूज़ बता रहे हैं कि ये movie जो है ये सच्चाई से सच्चाई से तो खैर कोसों दूर थी, क्योंकि ये एक मतलब फैंटेसी movie थी, लेकिन उसके बाद भी ये काफ़ी ज़्यादा बेझिल टाइप की movie लगी। हालांकि prabhas के फैंस को ये चीज़ सुनकर बुरा ज़रूर लग सकता है, लेकिन देखिए जो चीज़ अच्छी नहीं लगी वो चीज़ अच्छी नहीं लगी। तो यहाँ पर मैं अपने आंखों के ऊपर ये जो चश्मा है साउथ इंडियन सिनेमा का बनाकर नहीं लगा सकता कि चाहे कोई भी movie आ जाए साउथ की वो अच्छी ही लगेगी। Prabhas की movie लिटरली अच्छी नहीं लगी है। हाँ, वन टाइम वॉच है, आप जाकर देख सकते हैं, लेकिन जो एक जो एक स्टेटस, जो एक बार सेट कर दिया है ना यार, उस बार से ये movie कोसों दूर दिखी। मतलब ऐसा लग रहा है कि सिर्फ हर एक फ्रेम को सुंदर बनाने की कोशिश की गई है, उसके अलावा ज़्यादा कुछ भी नहीं है। ना कहानी में इतना दम है ना कुछ और, मतलब क्या ही बताएं। ओटीटी ने हिंदी दर्शकों का स्वाद पूरी तरह से इस समय बदल दिया है। इतना ही नहीं, उनका सिनेमा देखने का नज़रिया भी बदल चुका है। अब दर्शकों को वही फिल्म पसंद आती है जिसके कंटेंट में दम होता है। बड़े सितारों की मौजूदगी के बीच विश्वस्तरीय तकनीक के सहारे बनने वाली फिल्में भी कमज़ोर कहानी और मजबूत डायरेक्शन के बिना प्रभाव छोड़ने में असफल रह जाती हैं। कुछ ऐसा ही हाल पैन इंडिया सुपरस्टार Prabhas और साउथ एक्ट्रेस pooja Hegde की फिल्म Radhe Shyam का है। करीब साढ़े तीन सौ करोड़ रुपए के बजट में बनी इस फिल्म से मेकर्स और दर्शकों को बहुत ज़्यादा अपेक्षाएं थी, लेकिन मेकर्स दर्शकों की उम्मीदों पर खरे नहीं उतर पाए। सोशल मीडिया पर इस फिल्म को लेकर मिलीजुली प्रतिक्रियाएं मिल रही हैं। लोगों का कहना है कि फिल्म दर्शकों पर असर छोड़ने में नाकाम साबित हुई है। इसमें बड़े सितारों और तकनीक के सहारे खूबसूरत काम करने की कोशिश की गई है, लेकिन ये सब धरे का धरा रह जाता है। यहाँ तक कि Prabhas को छोड़ दें तो बाकी कलाकारों का अभिनय भी काफ़ी एवरेज से भी नीचे नजर आता है। यूवी क्रिएशंस और टी सीरीज के बैनर तले बनी फिल्म Radhe Shyam में Prabhas, pooja Hegde, Murli Sharma, Bhagyashree, जगपति बाबू, Sachin Khedekar और सत्यराज जैसे कलाकार अहम किरदारों में हैं। फिल्म का निर्देशन राधाकृष्ण कुमार ने किया है। मुख्यतः तेलुगु के लिए काम करने वाले राधा ने सात साल पहले अपनी पहली फिल्म बनाई थी, जिल बनाई थी। गोपीचंद, राशि खन्ना और कबीर कुंदरा जैसे कलाकारों को लेकर बनाई गई ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर फ्लॉप रही थी। इसके बावजूद इसके मेकर्स ने फिल्म Radhe Shyam पर भी दाव लगाया है। इतना ही नहीं, Prabhas जैसे एक्शन हीरो को लेकर एक रोमांटिक फिल्म बनाने का रिस्क भी लिया, लेकिन फिल्म समीक्षकों और उनके दर्शकों को मिली जुली प्रतिक्रियाओं के बाद यदि बॉक्स ऑफिस कलेक्शन भी उम्मीदों के अनुसार नहीं हुआ तो ये मेकर्स के लिए किसी सदमे से कम नहीं होगा, क्योंकि साढ़े तीन सौ करोड़ रुपए के बजट में बनी फिल्म से कम से कम हज़ार करोड़ रुपए की कमाई की अपेक्षा हर कोई रखता है। अब देखना दिलचस्प होगा कि फिल्म का कलेक्शन कितना हो पाता है। सोशल मीडिया पर Prabhas के फैंस उनकी फिल्म की तारीफ कर रहे हैं, वहीं कुछ लोग अपनी निराशा भी जता रहे हैं। ट्विटर पर एक यूजर आदर्श फिल्म को पौने पाँच रेटिंग देते हुए कहते हैं कि फिल्म Radhe Shyam देखने के बाद मुझे एक बार फिर विश्वास हो गया है कि यदि कोई है तो जो भारतीय सिनेमा को हॉलीवुड के लेवल पर लेके जा सकता है तो वो एकमात्र Prabhas डार्लिंग है। जिस तरह से उनका करिश्मा पर्दे पर दिखाई देता है वो शानदार है। फिल्म को देखने के बाद मैं दंग रह गया। वहीं एक और दर्शक अल्लू लिखते हैं, दोस्तों यदि आपको सिरदर्द की दवाइयाँ खाना पसंद है तो आप सिनेमाघरों में जाकर फिल्म Radhe Shyam देखिए। ये इस साल की सबसे ज़्यादा बोरिंग movie है जिसे देखने के लिए मैंने पाँच सौ रुपये खर्च करके थिएटर में गया था, लेकिन वहाँ से सिरदर्द लेकर लौटा हूँ। मैंने सोचा कि Prabhas की फिल्म है, मज़ा आएगा, लेकिन इसमें स्क्रिप्ट कहाँ है समझ में नहीं आता। Prabhas जैसे एक्टर ऐसी फिल्म को क्यों किया ये समझ में नहीं आता। ऐसी फिल्म को पैन इंडिया रिलीज़ करना ही नहीं चाहिए था।
इस फिल्म को देखने के बाद शिवा सत्यम ने ट्विटर पर लिखा कि असहनीय है। इस फिल्म को देखने के बाद मैंने दो बार सिरदर्द की दवा खाई, लेकिन अभी तक दर्द बना हुआ है। ये इस साल की सबसे ज़्यादा बोरिंग और बकवास movie है। इस फिल्म का हर एक सीन, हर एक चीज़ ख़राब है। पता नहीं क्यों इस फिल्म को बनाया गया है। यदि फिल्म देखना ही चाहते हैं तो आपको सिरदर्द की गोली साथ में रखने की मैं सलाह देता हूँ। वहीं एक दूसरे यूज़र ने आर्ट डायरेक्टर की तारीफ करते हुए लिखा कि फिल्म Radhe Shyam का असली हीरो इसका आर्ट डायरेक्टर है। बेहतरीन विजुअल्स हैं, prabhas भी अच्छे लग रहे हैं, pooja Hegde प्यारी लगती है। इसके अलावा फिल्म की कहानी निराश करती है। इसे देखते समय बहुत ज़्यादा अपेक्षाएं मत रखो, फिल्म आपको निराश कर सकती है। राजेश कुमार लिखते हैं कि Radhe Shyam एक बहुत ही सुंदर प्रेम कहानी है जिसे डायरेक्टर राधाकृष्ण ने खूबसूरती से क्राफ्ट किया है। prabhas और pooja Hegde की बेहतरीन अदाकारी को देखते हुए फिल्म आनंद ने और वीएफएक्स के बारे में भी तारीफ करते हुए लोग इसको काफ़ी अच्छी movie बता रहे हैं। बात करें कहानी की तो कहानी है हाथ की लकीरें पढ़ने वाले विक्रमादित्य और डॉक्टर प्रेरणा की। विक्रमादित्य के हाथों में प्रेम की रेखाएं नहीं हैं और उसकी विद्या कहती है कि उसके हाथ में मतलब लाइफ लव लाइफ नहीं है तो वो कभी प्यार नहीं कर सकता। ऐसे में प्यार से बचने के वाले विक्रमादित्य प्रेरणा के प्यार में गिर जाता है। इधर डॉक्टर प्रेरणा एक गंभीर बीमारी से लड़ रही है जिसके पास दो महीने से ज़्यादा का वक्त भी नहीं है, लेकिन विक्रमादित्य का मानना है कि प्रेरणा का मृत्युकाल अभी नहीं है, वो भी लंबा जिएगी। अब क्या होगा, क्या विक्रमादित्य के हाथों में जो लकीरें हैं वो काम करेंगी या नहीं करेंगी, या वो खुद ही उन लकीरों को उकेर देगा, या फिर जो मेडिकली प्रूव हो चुका है वो उसको भी बदल सकता है। उसे गलत साबित करते हुए विक्रमादित्य की भविष्यवाणी सत्य होगी या नहीं होगी, ऐसे ही कुछ सवालों के इर्द गिर्द ये movie चलती रहती है और आपको अपने साथ लेके जाती रहती है। लेकिन जैसा कि मैंने आपको बताया, कई जगहों पर ये movie काफ़ी बेझिल सी भी दिखाई देती है। अगर आपने ये movie देख ली तो आप अपना review मुझे ज़रूर बताएं। मेरे इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।